हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल Avi Vision में। आज हम सभी Class-10th के NCERT बुक से Trigonometry अर्थात त्रिकोणमिति को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप जान लीजिए, त्रिकोणमिति में हम लोग बेसिकली राइट एंगल ट्रायंगल की बात करते हैं। ये राइट एंगल ट्रायंगल है और इसे हिंदी में समकोण त्रिभुज कहा जाता है। समकोण त्रिभुज उसे कहते हैं जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है, जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है। इंग्लिश में आप सुन लीजिए, a triangle which only one angle is 90 degree is known as right angle triangle. और राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री के सामने वाला जो भुजा है, या आप कह सकते हैं कि 90 डिग्री के अपोजिट जो साइड है उसे हम हाइपोटेन्यूज कहते हैं। हाइपोटेन्यूज, इसे हिंदी में कर्ण कहा जाता है और इसे हम लोग एच से डिनोट करते हैं। ओके, और बाकी ये जो है इसे परपेंडिकुलर कहते हैं, हिंदी में इसे लंब कहा जाता है और इसे पी से डिनोट किया जाता है। नीचे जो साइड है उसे हम बेस कहते हैं, आधार, और इसे बी से डिनोट किया जाता है। ओके, तो इसका हम नाम दे देते हैं ए बी सी। तो किसी भी समकोण त्रिभुज में आप याद रखेंगे, किसी भी समकोण त्रिभुज में H square equal to P square plus B square होता है। Okay, H square equal to P square plus B square होता है, मतलब कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। और इसी को हम लोग पाइथागोरस प्रमेय के भी नाम से जानते हैं। पाइथागोरस प्रमेय, इंग्लिश में पाइथागोरस थ्योरम। ओके, इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज जो है उसकी सबसे बड़ी भुजा होती है, उसकी सबसे बड़ी भुजा होती है।
इसीलिए एच का स्क्वायर करने पर एच का स्क्वायर जो है वो P square plus B square के बराबर आता है। ओके, तो एच का square equal to P square plus B square, इसी को हम लोग पाइथागोरस प्रमेय के नाम से जानते हैं। और ये जो परपेंडिकुलर है और बेस है, अगर उसका स्क्वायर करके सम कर देंगे तो हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। इसी को हम लोग पाइथागोरस प्रमेय के नाम से जानते हैं। तो I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। इसके अलावे आपको एक बात और समझना है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में एक कोण 90 डिग्री होगा और अन्य जो दो कोण होंगे, जैसे मान लिया जाए कि ए बी सी ये एक समकोण त्रिभुज है तो ये 90 डिग्री हुआ और अन्य जो दो कोण यहाँ आपको दिखाई दे रहे हैं उन्हें हम एक्यूट एंगल के नाम से जानते हैं, मतलब न्यून कोण के नाम से जानता है। इन्हें न्यून कोण कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? न्यून कोण कहा जाएगा। न्यून कोण का मतलब है कि ये जो एंगल है वो जीरो डिग्री से अधिक रहेंगे और 90 डिग्री से कम होंगे। ये जो एंगल है दोनों वो जीरो डिग्री से अधिक होंगे और 90 डिग्री से कम होंगे। ओके, तो ये बात आपको याद रखना है। इसके अलावे आपको और जानना क्या है, कुछ फॉर्मूला को जानना है। क्या फॉर्मूला है तो आइए देखते हैं। ट्राइगोनोमेट्रिक फॉर्मूला है जैसे कि sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, cot theta. यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे कि साइन थीटा का जो वैल्यू है, साइन थीटा इक्वल टू होता है हमारा P by H, cos theta equal to होता है बी बाई एच और टेन थीटा इक्वल टू होता है P by B. Cosec theta इसी का उल्टा होता है, इसी का रिवर्स होता है, तो आप एच बाई पी इसे कर सकते हैं। सेक थीटा इसका रिवर्स है, इसका कन्वर्स है, आप जो भी बोल लीजिए, इसको एच बाई बी कीजिए। इसी फॉर्मूला को आप उल्टा कर दीजिए यहाँ पे। और tan theta P by B है तो कॉट थीटा में इसी फॉर्मूला को आप उल्टा कर दीजिए, बी बाई पी कर दीजिए। यानी sine theta, cos theta, tan theta का फॉर्मूला यदि आप याद कर लेते हैं P by H, B by H, P by B, तो कॉसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा का फॉर्मूला अपने आप याद आ जाएगा।
ये जो फॉर्मूला है उसी को आप उल्टा कर दीजिएगा। इसमें इसमें हाइपोटेन्यूज नीचे है, परपेंडिकुलर ऊपर है, इसमें हाइपोटेन्यूज ऊपर हो जाएगा, परपेंडिकुलर नीचे हो जाएगा। इसमें बेस ऊपर है, हाइपोटेन्यूज नीचे है, तो इसमें हाइपोटेन्यूज ऊपर हो जाएगा, बेस नीचे हो जाएगा। इसमें परपेंडिकुलर यानी लंब ऊपर है और आधार यानी बेस नीचे है, तो इसमें बेस ऊपर हो जाएगा और परपेंडिकुलर नीचे हो जाएगा। समझ गया? तो आप याद रखिएगा। एक बात और आप ध्यान दीजिए यहाँ पे कि sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, cot theta, ये जो आपको दिखाई दे रहा है वो सब एक दूसरे के उल्टा है। ओके, मतलब कि साइन थीटा का रिलेशन कॉसेक थीटा से, कॉस थीटा का रिलेशन सेक थीटा के साथ, टेन थीटा का रिलेशन कॉट थीटा के साथ। तो कैसे याद करेंगे, देखिए बहुत ही आसान है याद करना। जैसे यदि आप साइन थीटा का, एक तो ये आपका फॉर्मूला हो गया साइड के अकॉर्डिंग, राइट एंगल ट्रायंगल के साइड के अकॉर्डिंग ये आपका फॉर्मूला हो गया। जैसे कि ये एच होता है, ये पी होता है, ये बी होता है, तो ये साइड के अकॉर्डिंग फॉर्मूला हो गया आपका ट्राइगोनोमेट्रिक फॉर्मूला। और ये जो है वो आपको ये भी फॉर्मूला ध्यान में रखना है कि यदि आपको कोई पूछे कि साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, तो आप बताइएगा उसको कि साइन थीटा का रिलेशन क्या है, किससे है, कॉसेक थीटा के साथ। तो साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा वन बाई कॉसेक थीटा, है ना। उल्टा है, साइन थीटा कॉसेक थीटा का उल्टा है, इसका मतलब क्या है कि वन बाई कॉसेक थीटा करके लिखेंगे, sine theta equal to one by cosec theta. Okay, जैसे यदि आपसे कोई कहता है कि पाँच का उल्टा क्या होगा, तो वन बाई फाइव, सिक्स का उल्टा वन बाई सिक्स, सेवन का उल्टा वन बाई सेवन। इसी तरह से यहाँ पे साइन थीटा कॉसेक थीटा का उल्टा है तो साइन थीटा इक्वल टू लिख देंगे वन बाई कॉसेक थीटा। इसी तरह से यदि अगर आपको पूछेगा कि कॉसेक थीटा किसका उल्टा है, तो साइन थीटा का, तो वन बाई साइन थीटा इसे लिखेंगे। ओके, अगर आपको पूछेगा कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होगा, तो उसी तरह से आप ध्यान दीजिए यहाँ पे तीन तीन वो तीन तीन का ग्रुप बना लीजिएगा, sine theta cos theta tan theta, इसको क्रम से लिखिएगा। उसके बाद cosec theta sec theta cot theta. तो साइन थीटा का रिलेशन कॉसेक थीटा के साथ, कॉस थीटा का रिलेशन किससे है, सेक थीटा के साथ, तो यहाँ लिख दीजिएगा वन बाई सेक थीटा। इसको आप आसानी से याद कर सकते हैं इस तरह से। और सेक थीटा का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये सब आपस में जो है इनका रिवर्स का रिलेशन होता है, है ना। तो सेक थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा वन बाई कॉस थीटा। अब आते हैं टेन थीटा में। टेन थीटा का फॉर्मूला हो जाएगा आपका वन बाई कॉट थीटा, और उसके बाद कॉट थीटा का यदि आप फॉर्मूला लिखेंगे तो वन बाई टेन थीटा आएगा। ओके, अब देखिए क्या करना है, ये तो समझ गए कि कैसे फॉर्मूला को हम लिखेंगे। अब क्या करेंगे कि टेन थीटा का एक और फॉर्मूला होता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान दीजिएगा। टेन थीटा का एक और फॉर्मूला है, फॉर्मूला होता है sine theta by cos theta, और कॉट थीटा चूंकि इसका उल्टा होता है, रिवर्स होता है इसका टेन थीटा का, तो कॉट थीटा में मैंने क्या कहा कि इसी के फॉर्मूला को आप उल्टा कर दीजिए, तो यहाँ हो जाएगा cos theta by sine theta. Okay, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम Class-10th के Trigonometry चैप्टर का एक्सरसाइज करवाएंगे। ओके, तो आप देख लीजिए, ये जो वीडियो है ये आपके JAC Board और CBSE Board दोनों के लिए है, तो आप सभी ध्यान में रखेंगे। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.